Hello friends, welcome my YouTube channel. तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि भारत के सर्वश्रेष्ठ धावक मिल्खा सिंह का निधन हो चुका है। तो आज के इस वीडियो में हम इनके बारे में जानेंगे, इन्हीं से संबंधित सभी महत्वपूर्ण प्रश्न हम इस वीडियो में देखेंगे। तो ये वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण होने वाला है, तो आप इसलिए वीडियो को बिना स्किप के पूरे एंड तक देखते रहिए। तो चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आज का पहला क्वेश्चन है, मिल्खा सिंह कौन थे? तो देखिए, आप सभी जानते हैं मिल्खा सिंह कौन थे, तो ये एक भारतीय धावक थे। तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। देखिए, मिल्खा सिंह एक भारतीय धावक थे जो कि एथलेटिक्स खिलाड़ी थे, याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिल्खा सिंह का जन्म कहाँ हुआ था? तो देखिए महत्वपूर्ण प्रश्न है, मिल्खा सिंह का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, गोविंदपुरा में। देखिए, मिल्खा सिंह का जन्म 20 नवंबर उन्नीस सौ उनतीस को गोविंदपुरा में हुआ था, जो कि ये पहले पंजाब प्रांत में लगता था, लेकिन इस समय ये अब वर्तमान में पाकिस्तान का हिस्सा है। इनका जन्म एक सिख परिवार में हुआ था, तो याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, मिल्खा सिंह का जन्म कब हुआ था? अब देखिए, मैंने आपको बता दिया है कि इनका जन्म कब हुआ था, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएगा, 20 नवंबर उन्नीस सौ उनतीस को इनका जन्म हुआ था। अब देखिए, बता दूं, भारत पाकिस्तान विभाजन के दौरान मिल्खा सिंह ने अपने माता पिता व परिवार के सदस्यों को खो दिया था। तो उसके बाद पाकिस्तान से जो भारत शरणार्थी ट्रेन आई थी, तो उस ट्रेन में ये भारत आए थे, भारत आकर रहे थे, तो याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय धावक मिल्खा सिंह का निधन कब हुआ? तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, 18 जून 2021 को। देखिए, कोरोना की वजह से यानी कोविड नाइन्टीन की वजह से इक्यानवे वर्ष की उम्र में मिल्खा सिंह ने 18 जून की रात को आखिरी सांस ली। कहाँ पर? चंडीगढ़ के पीजीआई एमईआर अस्पताल में इन्होंने अपनी अंतिम सांसें ली। देखिए, इससे पहले 13 जून 2021 को ही इनकी पत्नी, जिनका नाम था निर्मल कौर, पिचासी वर्ष की उम्र में भी उनका भी कोरोना संक्रमण की वजह से निधन हो चुका है, तो याद रखना है। चलिए आगे देखते हैं, मिल्खा सिंह का बेटा जीव मिल्खा सिंह किस खेल के खिलाड़ी हैं? तो देखिए, मैं आपको बता दूं, मिल्खा सिंह की चार संतानें हैं, जिसमें कि तीन इनकी पुत्री हैं और एक इनका बेटा है। तो देखिए, इनके बेटे का क्या नाम है? तो जीव मिल्खा सिंह है, जो कि एक भारतीय गोल्फ खिलाड़ी हैं। तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। जीव मिल्खा सिंह किस खेल के खिलाड़ी हैं? तो गोल्फ के खिलाड़ी हैं। और इनकी पत्नी का क्या नाम था? निर्मल कौर था, जो कि 1955 में भारतीय महिला वॉलीबॉल टीम की कप्तान भी थी, तो याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फ्लाइंग सिख के नाम से किसे जाना जाता है? तो देखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि फ्लाइंग सिख किसे कहा जाता है? तो मिल्खा सिंह को ही कहा जाता है। तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब देखिए, मैं आपको कुछ और जानकारी दे दूं। देखिए, 1960 में मिल्खा सिंह के पास पाकिस्तान से एक न्योता आया था कि वह भारत पाकिस्तान एथलेटिक्स प्रतियोगिता में भाग लें, लेकिन वे जाने से इनकार कर रहे थे। उस समय प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के कहने पर मिल्खा सिंह पाकिस्तान गए और लाहौर के स्टेडियम में रेस हुई। उन्होंने पाकिस्तान के सर्वश्रेष्ठ धावक अब्दुल खालिक को हरा दिया था। इस रेस के बाद मिल्खा सिंह को पदक देते समय पाकिस्तान के राष्ट्रपति फील्ड मार्शल अयूब खान ने इन्हें फ्लाइंग सिख की उपाधि दी थी। तो याद रखना है कि इन्हें फ्लाइंग सिख की उपाधि किसने दी थी? तो पाकिस्तान के राष्ट्रपति अयूब खान ने दी थी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। पुस्तक भाग मिल्खा भाग के लेखक कौन है? तो देखिए ये भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा मिल्खा सिंह। तो देखिए मिल्खा सिंह ने स्वयं अपनी आत्मकथा लिखी थी जिसका नाम है भाग मिल्खा भाग। इन्होंने अपने जीवन के बारे में इस पुस्तक में लिखा था। तो याद रखना है कि भाग मिल्खा भाग के लेखक कौन है? तो मिल्खा सिंह ही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिल्म भाग मिल्खा भाग के निर्देशक कौन है? तो देखिए आप सभी जानते हैं 2013 में एक फिल्म आई थी भाग मिल्खा भाग, जो कि मिल्खा सिंह के जीवन पर ही बनी थी। तो इस फिल्म के बारे में पूछा जा सकता है, तो इस फिल्म के निर्देशक यानी कि डायरेक्टर कौन है? तो राकेश ओम प्रकाश मेहरा हैं। तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब देखिए इसके बाद इस फिल्म के बारे में और बता दूं, इस फिल्म के लेखक कौन है यानी कि ये फिल्म लिखी किसने थी? तो प्रसून जोशी ने लिखी थी। और इस फिल्म के अभिनेता कौन थे यानी कि मिल्खा सिंह का किरदार किसने निभाया था? तो फरहान अख्तर ने निभाया था। और इसमें अभिनेत्री कौन थी? सोनम कपूर थी। और देखिए आगे बात करें तो देखिए 2014 में इकसठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में इस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ मनोरंजक फिल्म का पुरस्कार मिला था। इसके अतिरिक्त इस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ कोरियोग्राफी के लिए भी पुरस्कृत किया गया था। तो वो सभी पॉइंट याद रखने हैं, सभी महत्वपूर्ण हैं। चलिए आगे देखते हैं। अब देखिए आगे बात करें इनके खेल के बारे में, तो देखिए वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन में राष्ट्रमंडल खेलों में इन्हें 440 गज रेस में इन्होंने प्रथम स्थान प्राप्त किया था, यानी कि स्वर्ण पदक जीता था। इसके बाद उन्नीस सौ अट्ठावन में ही एशियाई खेलों की 200 मीटर रेस में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता था। और वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन के ही एशियाई खेलों की 400 मीटर रेस में भी इन्होंने स्वर्ण पदक जीता था। इसके बाद इन्हें वर्ष उन्नीस सौ उनसठ में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। आगे बात करें, देखिए 400 मीटर रेस में वर्ष उन्नीस सौ बासठ के एशियाई खेलों की 400 मीटर रेस में भी इन्होंने स्वर्ण पदक जीता था। वर्ष उन्नीस सौ बासठ के एशियाई खेलों की चार गुणा चार सौ मीटर रिले रेस में भी इन्होंने स्वर्ण पदक जीता था। इसके बाद उन्नीस सौ चौंसठ में कलकत्ता राष्ट्रीय खेलों की 400 मीटर रेस में इन्होंने द्वितीय पदक जीता था। तो इनके बारे में ये आपको सभी पदक याद रखने हैं कि इन्होंने किस खेल में कहाँ पर कौन सा पदक जीता। ज़्यादातर इन्होंने स्वर्ण पदक ही जीते थे, जो जिनके बारे में मैंने आपको बताया है, तो आपको याद रखना है। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं।
मिल्खा सिंह को पद्मश्री सम्मान से कब सम्मानित किया गया था? तो मैंने आपको बता दिया कि इन्हें पद्मश्री सम्मान से कब सम्मानित किया गया था। तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा उन्नीस सौ उनसठ में। उन्नीस सौ उनसठ में मिल्खा सिंह को पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया था, तो याद रखना है। तो दोस्तों ये थे भारतीय धावक मिल्खा सिंह से संबंधित सभी महत्वपूर्ण प्रश्न जो मैंने आपको बताए। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, आपके लिए हेल्पफुल हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।